किसी भी Construction Site पे जो आपका Flooring Work होता है काफी इंपॉर्टेंट होता है, लेकिन ज्यादातर सिविल इंजीनियर्स को ये नहीं पता होता कि Flooring Work कराते टाइम पे उन्हें क्या-क्या चीजें चेक करनी चाहिए। हेलो एवरीवन, मेरा नाम है अमित, आप सभी का स्वागत है SOLITUDE EDUCATION के यूट्यूब चैनल पे। आज के वीडियो के अंदर मैं Flooring Work की जो हमारी चेकलिस्ट होती है उसके बारे में डिस्कस करूंगा। आपको ये समझाने की कोशिश करूंगा कि अगर आप किसी भी Construction Site पे Flooring Work करवा रहे हैं तो आपको क्या-क्या चीजें उसके अंदर चेक करनी चाहिए और क्या-क्या चीजें उसके अंदर काफी इंपॉर्टेंट होती है। चलते हैं लैपटॉप की स्क्रीन के अंदर और आज का जो हमारा टॉपिक है उसको डिस्कस करते हैं। अभी आप अपनी लैपटॉप की स्क्रीन पे, मोबाइल की स्क्रीन पे जो है एक पीडीएफ फॉर्मेट आप देख पा रहे होंगे। ये Flooring Work की जो हमारी चेकलिस्ट होती है उसमें आपके यहाँ पे आपको दिख रही होगी, इसके अंदर कुछ पॉइंट्स हैं जिनको मैं वन बाय वन डिस्कस करूंगा। जब भी हम कोई भी Flooring Work चेक करते हैं तो उसके अंदर हमें दो स्टेप के अंदर चेक करना होता है। एक Flooring Work स्टार्ट होने से पहले और एक Flooring Work जब आपका स्टार्ट हो चुका है उस टाइम पे आपको चेक करना होता है। तो सबसे पहले हम लोग प्री Flooring Work बात करेंगे, उसके बाद ड्यूरिंग Flooring Work बात करेंगे। तो सबसे पहले प्री की बात करते हैं बेसिकली। तो सबसे पहला जो इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है वो ये कह रहा है कि जिस भी सरफेस पे हम Flooring Work कराते हैं वो सरफेस क्लीन होना चाहिए और उस पर कोई भी लूज मटेरियल नहीं होना चाहिए। क्या, क्या होता है कि Flooring Work स्टार्ट होने से पहले ब्रिक वर्क होता है, प्लास्टर वर्क होता है, ऊपर के स्लैब की कास्टिंग होती है, तो हमारे फ्लोर पे काफी लूज मटेरियल जो है वो इकट्ठा हो जाता है। तो जनरली कई बार ऐसा होता है कि कॉन्ट्रैक्टर अपनी लेबर बचाने के चक्कर में जो वो लूज मटेरियल होता है उसको साइड से नहीं हटाते हैं। तो आपको Flooring Work स्टार्ट करवाने से पहले सबसे पहले जो भी लूज मटेरियल साइड आपके फ्लोर पे अवेलेबल है वो आपको हटवाना है और फ्लोर को आपको क्लीन करवाना है। उसके बाद नेक्स्ट आता है कि जो भी आपका प्लम्बिंग वर्क और इलेक्ट्रिकल वर्क है वो कंप्लीट हो, हो जाना चाहिए। जैसे हमारी वॉल टाइल्स लगती हैं टॉयलेट के अंदर, तो हमारा वॉल्स पे जितना भी प्लम्बिंग से रिलेटेड वर्क है, इलेक्ट्रिकल स्विचेस वगैरह है, वो सब कुछ कंप्लीट हो जाना चाहिए। क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि हम इलेक्ट्रिकल वर्क या फिर प्लम्बिंग वर्क कंप्लीट नहीं करते और Flooring Work स्टार्ट कर देते हैं, उससे हमें फ्यूचर में दिक्कत आती है और हमें Flooring Work को तोड़ के अपना ब्रिक वर्क या फिर इलेक्ट्रिकल जो इलेक्ट्रिकल वर्क है, प्लम्बिंग वर्क है, वो करना पड़ता है। तो ये भी एक सेटबैक होता है किसी भी Construction Site पे, तो आपको इसको भी अवॉइड करना है। इसके बाद नेक्स्ट होता है बुल लेवल्स। जनरली क्या होता है कि हम लोग जो लेवल मार्क करते हैं फ्लोर पे, हम लोग के जितने भी जो आउटर एरियाज होते हैं या फिर वो एरिया जहाँ पे पानी का फ्लो रेगुलर होता है, जैसे आपका टॉयलेट है, किचन है, बालकनी है, रूफ है, ओपन एरिया, तो यहाँ पे कभी भी हमारा वाटर का फ्लो हो सकता है। तो इस केस में हमें फ्लोरिंग में स्लोप देना होता है। और जनरली जैसे हमारे जो बेडरूम है, ड्राइंग रूम है, लिविंग रूम है, जहाँ पे बहुत ही रेयर पानी आता है, तो उस केस में हम लोग जो लेवल होता है वो जीरो जीरो रखते हैं। तो उसके लिए हमें सबसे पहले लेवल की मार्किंग करनी होती है फ्लोर के ऊपर। तो मान लीजिए हमारा ये फ्लोर है, इसके ऊपर हम लोग क्या करते हैं, इस तरीके से लेवल के ठिये लगाते हैं।
क्लियर? सो इनका क्या होता है कि जो ये जो टॉप लेवल है इन सभी का, ये सेम आपको देखने के लिए मिलेगा। इनसे हमें ये हेल्प मिलती है, एक तो हमें ये पता चल जाता है कि हमारा मोर्टार की थिकनेस कितनी आ रही है, दूसरा इससे हमें ये पता चल जाता है कि हमारा स्लोप प्रॉपर मेंटेन हो रहा है या फिर नहीं हो रहा है। तो जब भी Flooring Work करवाएं इस तरीके से लेवल की मार्किंग फ्लोर के ऊपर जरूर कराएं। कई बार क्या करते हैं, जो हमारे मैशन होता है, मिस्त्री होता है, टाइल वर्क का जो कॉन्ट्रैक्टर होता है, वो इस तरह के लेवल के ठीए नहीं लगाते हैं, जिसकी वजह से बाद में हमें स्लोप मेंटेन करने में या फिर हमारा जैसे फ्लोर है या फ्लैट है उसके अलग अलग फ्लो, अलग अलग जो रूम्स होते हैं उनके लेवल में भी कई बार डिफरेंसेस आ जाते हैं। तो आपको एक बार पूरे फ्लोर पे लेवल की मार्किंग करनी है ताकि आपके फ्लोर का जो लेवल है वो इक्वल आपको मेंटेन कर सको। इसके बाद नेक्स्ट आता है thickness of the plaster bed. Generally क्या होता है कि कई बार हमारी वर्कमैनशिप काफी पुअर होती है और हमारी जो स्लैब की कास्टिंग होती है वो प्रॉपर नहीं होती है, जिसकी वजह से हमारी मोर्टार की थिकनेस काफी ज्यादा आती है। तो अगर आपकी मोर्टार की थिकनेस 70, 80 एम एम, 100 एम एम या फिर 100 एम एम से भी ऊपर आ रही है तो उस केस में आपको क्या करना है कि नीचे एक सीसी फ्लोरिंग कर लेनी है, 2 इंच की, 3 इंच की, जितना भी आपका लेवल डिफरेंस आ रहा है। देन उसके बाद आपको मोर्टार उस पर लाना है। जनरली जो है आपका 40-50 एम एम जो है मोर्टार आइडियल माना जाता है, इससे ज्यादा अगर आ रहा है तो उस केस में फिर हमें आपका सीसी फ्लोरिंग करनी होती है। इसके बाद नेक्स्ट होता है is approve pattern of the tile are available. कई बार ऐसा होता है कि हम या तो सेम पैटर्न की टाइल्स यूज करते हैं पूरे फ्लोर पे, या फिर हम अलग-अलग यूज करते हैं कि ड्राइंग रूम में अलग यूज कर रहे हैं पैटर्न, मास्टर बेडरूम के अंदर अलग यूज कर रहे हैं, नॉर्मल जो हमारा बेडरूम होता है उसमें आ, कोई अलग पैटर्न यूज करें। तो आपको ये भी सबसे पहले क्लियर कर लेना है कि आपके सेम पैटर्न रहेगा या फिर अलग-अलग पैटर्न है। अलग-अलग एक सेम पैटर्न के अंदर भी डिजाइन अलग-अलग हो सकते हैं कि हमें सेंटर में कोई डिजाइन बनाना है, हमें आउटर जो है, जो हमारी आउटर वो आपकी जो टाइल्स है उसमें डार्क कलर लेना है, इनर में हमें लाइट कलर लेना है। तो आपको जो हमारी टेक्सचर्स है, जो डिजाइन है, वो आपको कंफर्म करके ही टाइल वर्क स्टार्ट करवाना है। इसके बाद नेक्स्ट है check for availability of the tool. जितने भी टूल्स है, चाहे मोर्टार मिक्सिंग के लिए हमारा मिक्सचर हमारी साइट पर अवेलेबल होना चाहिए, मशीन होनी चाहिए जो हमारी टाइल्स होती है उसको कट करने के लिए, लेवल के लिए मशीन ऑटो लेवल वगैरह साइट पर अवेलेबल होना चाहिए। तो ये कुछ टूल्स हैं जो कि साइट पर अवेलेबल होने चाहिए। इसके बाद नेक्स्ट आते हैं ड्यूरिंग, जब हमारा टाइल वर्क स्टार्ट हो जाता है, Flooring Work स्टार्ट हो जाता है, तो उस टाइम पे हमें क्या-क्या चीजें चेक करनी चाहिए। सबसे पहला है कि ensure tile of same batch are use. Generally क्या होता है कि जब कोई भी कंपनी टाइल्स मैन्युफैक्चरिंग करती है तो वो लोट या फिर बैच के हिसाब से मैन्युफैक्चरिंग करती है कि एक बार के में उसने इतने लाख पीस या इतने हजार पीस मैन्युफैक्चर किए, उसके बाद वो फिर किसी दूसरे डिजाइन की टाइल को मैन्युफैक्चर करती है। जब उनका वो स्टॉक खत्म हो जाता है तो फिर उनकी वो दोबारा से आ, उनको मैन्युफैक्चर करती है। तो इससे क्या होता है कि लोट साइज चेंज हो जाता है और लोट साइज चेंज होने की वजह से हल्का फुल्का डिजाइन पैटर्न भी चेंज हो जाता है, क्योंकि कोई भी मशीन जो होती है वो आइडियल नहीं होती है।
सो, उसकी वजह से क्या होता है कि अगर आप सेम डिजाइन की टाइल्स अलग अलग लोट की यूज करोगे तो आपको टेक्सचर्स के अंदर काफी डिफरेंस जो है देखने के लिए मिलेगा। इसलिए ये सलाह दी जाती है कि जब भी आप टाइल यूज करो, अगर आप मार्केट से परचेस करने जा रहे हो तब भी आप सेम लोट की टाइल परचेस करके लेके आओ, और अगर आप साइट पे टाइल्स लगवा रहे हो तो भी आप एक रूम के अंदर सेम लोट की या फिर एक पूरे फ्लोर के अंदर, एक फ्लैट के अंदर आपको सेम लोट की टाइल्स यूज करनी है। अदरवाइज क्या होगा कि टेक्सचर्स के अंदर आपको डिफरेंस मिलेगा, जिसकी वजह से ऐसा लगेगा कि जैसे आपने अलग अलग टाइल्स यूज की हैं। इसके बाद नेक्स्ट आता है check for proper mixing of mortar. कई बार ऐसा होता है कि हम लोग ना mortar plaster work brick work में तो चेक कर लेते हैं कि प्रॉपर मिक्स हो रहा है या फिर नहीं हो रहा है, लेकिन जब बात आती है Flooring Work की तो उस टाइम पे हम लोग ध्यान नहीं देते हैं। आपको प्रॉपर ध्यान देना है कि आपका जो मोर्टार है वो प्रॉपर मिक्स हो रहा है या फिर नहीं हो रहा है। साथ ही साथ जो मिक्सचर्स आपको स्पेसिफाई किया गया है आपकी ड्राइंग के अंदर, जो मिक्स रेशियो स्पेसिफाई किया है वही मिक्स रेशियो जो है साइट पे यूज होना चाहिए। इसके बाद नेक्स्ट होता है check of for pattern of laying. So जो पैटर्न आपने डिसाइड किया है, आपने कोई डिजाइन फाइनल किया है, आपके आर्किटेक्ट ने कोई डिजाइन फाइनल किया है या आपके क्लाइंट ने कोई डिजाइन फाइनल किया है, सेम डिजाइन पैटर्न साइट पे यूज हो भी रहा है या फिर नहीं हो रहा है, या फिर सेम डिजाइन पैटर्न साइट पे बन रहा है या फिर उसके अंदर कुछ एरर है। कई बार ऐसा होता है कि सेम डिजाइन पैटर्न तो बन रहा होता है लेकिन उस तरीके से नहीं बन पाता है जिस तरीके से हमारी ड्राइंग के अंदर मेंशन है। तो आपको ये भी प्रॉपर चेक करना है कि आपका डिजाइन सेम होना चाहिए, साथ ही साथ उसको प्रॉपर जो है वो बनना चाहिए जैसा कि आपकी ड्राइंग्स के अंदर है। इसके बाद नेक्स्ट आता है check thickness for of spacer joints between the tiles. दो तरीके से हम लोग टाइल्स लगा सकते हैं। पहला तरीका तो ये होता है कि हम टाइल्स को आपस में ऐसे बिल्कुल एक दूसरे से मिला देते हैं, ठीक है। दूसरा तरीका ये होता है कि हम टाइल्स के बीच में कुछ गैप देते हैं। ये आपकी एक टाइल है, उसके बाद ये दूसरी टाइल है, उसके बाद ये तीसरी टाइल है, ये चौथी टाइल्स है। तो इनके बीच में ना यहाँ पे कुछ गैप हम लोग फिल करते हैं, गैप छोड़ते हैं। इसमें हम लोग जो है अलग अलग टेक्सचर्स की अलग अलग कलर की एपोक्सी फिलिंग्स हम इसके अंदर करते हैं। तो उससे क्या होता है कि देखने में काफी अच्छा लगता है। ये चीज आपको कमर्शियल प्रोजेक्ट्स पे काफी देखने के लिए मिलेगी। सो जब हम टाइल्स लगाते हैं तो उस जितनी हमें बीच में गैप रखना है उतने ही उतनी ही साइज का हम स्पेसर टाइल्स में यूज करते हैं यहाँ पे कॉर्नर साइड पे। तो हमें ये चेक करना है कि वो स्पेसर पर्टिकुलर उस साइज का है या फिर नहीं। साथ ही साथ हमें ये भी चेक करना है कि ये जो कॉर्नर्स हैं, ये जो आपके कॉर्नर्स हैं, चारों कॉर्नर्स, ये बिल्कुल एग्जैक्ट सेम लेवल पे होने चाहिए। कई बार ऐसा होता है कि दो टाइल्स के कॉर्नर्स मिल रहे हैं लेकिन दो टाइल्स के नहीं मिल रहे हैं, या तीन टाइल्स के कॉर्नर मिल रहे हैं, किसी एक टाइल का कॉर्नर नहीं मिल रहा है। ये कई बार जो है जो आपका मैसन है जो टाइल लगा रहा है उसकी गलती से भी होता है। कई बार ऐसा होता है कि आपकी टाइल में ही डिफेक्ट होता है, आपकी टाइल जो है बेंड होती है, उस केस में भी कॉर्नर्स जो है वो नहीं मिलते हैं। तो अगर आपकी टाइल्स में डिफेक्ट है आपको उस टाइल्स को हटा देना और उसको रिप्लेस करवाना है, या फिर मैसन अगर गलती कर रहा है तो मैसन को आपको टोक के उसको सही कराना है कि ये कॉर्नर्स जो है वो मिलने चाहिए।
इसके बाद नेक्स्ट होता है ensure level and the slope of the surface. जैसे मैंने अभी बताया था कि जनरली जो हमारे जहाँ पे वाटर फ्लो हो सकता है, आपका टॉयलेट हो गया, किचन है, बालकनी है, रूफ हो गया, ओपन एरिया हो गया, तो यहाँ पे रेगुलर वाटर का फ्लो हो सकता है। सो उस केस में हमें क्या करना होता है, प्रॉपर ड्रेनेज के लिए हमें स्लोप प्रोवाइड कराना होता है। तो जब भी टाइल्स लग रही है इन एरियाज के अंदर तो आपको ये चेक करना है कि आपका स्लोप आपके ड्रेनेज साइड पे है या फिर नहीं। कई बार ऐसे होता है कि हमारा ड्रेनेज पॉइंट होता है यहाँ पे और जो मैसन है वो स्लोप उल्टा जो है प्रोवाइड करा देता है। तो ये गलती होती है कई बार। कई बार ऐसा होता है कि मान लो हमारी कोई रूफ है और रूफ पे हमारे चार ड्रेनेज पॉइंट है और हमें इक्वली डिवाइड करना होता है कि इस पे भी इक्वल वाटर जाए, इस पे भी और इस पे भी, स्लोप उसी तरीके से मेंटेन करते हैं। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि टाइल वाला क्या करता है कि किसी एक पर्टिकुलर ड्रेनेज पे ज्यादा स्लोप प्रोवाइड करा देता है और रिमेनिंग पे कम प्रोवाइड कराता है। तो उसकी वजह से क्या होता है कि जैसे रेन वगैरह होती है तो एक ड्रेन पे आपका ज्यादा वाटर का प्रेशर आता है और बाकी पे आपका कम रहता है। तो उसकी वजह से छत पे कई बार जो है पानी भी भरने की समस्या देखने को मिलती है। तो आपको ये चेक करना है कि जो स्लोप दिया गया है वो प्रॉपर ड्रेनेज के हिसाब से है या फिर नहीं है। साथ ही साथ आपको ये भी देखना है कि जिन सरफेस पे स्लोप नहीं है वहां पे स्लोप नहीं दिया है या फिर दिया है, वो भी आपको देखना है। लेवल पाइप वगैरह आते हैं, लेवल ट्यूब्स होती है, कई सारे इक्विपमेंट्स मार्केट के अंदर अवेलेबल है जिससे आप स्लोप बड़े आसानी से चेक कर सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट आता है कि check for starting point of the tile laying, matching of tile joints. जैसे मैंने ऊपर बताया था कि टाइल्स के जॉइंट्स आपके मैच होने चाहिए। इसके अलावा एक और मिस्त्री जो है आपकी गड़बड़ करता है, जनरली जब टाइल्स को कट करने की बात आती है तो वो घटिया क्वालिटी का जो ब्लेड होता है वो यूज करता है, जिसकी वजह से आपके जो टाइल्स की कटिंग होती है प्रॉपर नहीं होती है, तो प्रॉपर स्ट्रेट आपको नहीं दिखेगी, या फिर उसके जो एजेस होते हैं, ये आपकी टाइल्स है क्लियर, और इस टाइल्स को कट किया ब्लेड के हेल्प से तो ये ऊपर वाले कॉर्नर के एजेस और ये नीचे के कॉर्नर के एजेस ये ना डैमेज हो जाते हैं अगर आप घटिया क्वालिटी का ब्लेड यूज करते हो। तो आपको ये भी इंश्योर करना है कि जो आपका मैशन जिस ब्लेड से आपकी टाइल्स को कट कर रहा है वो किस क्वालिटी का ब्लेड है, और आपको सबसे पहले जो आपके पास वेस्ट टाइल पड़ी है उस पे ब्लेड को चलवा के आपको देख लेना कि प्रॉपर कटिंग ये ब्लेड कर रहा है या फिर नहीं कर रहा है। अगर वो उस प्रॉपर कटिंग नहीं कर रहा तो आपको हटवा के उससे बोलना है कि अच्छी क्वालिटी का ब्लेड जो है वो यूज करे। इसके बाद नेक्स्ट आता है कि आपको लास्ट में इलेक्ट्रिकल स्विचेस वगैरह, ये बेसिकली जैसे किसी भी पॉइंट पे आपका वाटर टैब आ रही है, किसी पॉइंट पे इलेक्ट्रिकल स्विच बोर्ड आ रहा है, तो वहां पे आपको देखना है कि प्रॉपर कटिंग करके आपकी जो टाइल्स है वो लगी है या फिर नहीं लगी है। कई बार ऐसा होता है कि मान लीजिए यहाँ पे मेरा टैब आ रहा है और टैब के यहाँ पे सर्कुलर जो है मुझे कटिंग चाहिए थी, लेकिन जो मैसन है उसके पास में कोई ऐसा इक्विपमेंट नहीं है जो वो सर्कुलर कटिंग कर सके। वो जो हैंड मशीन होती है ब्लेड काटने वाली उसी से कटिंग करता है। उसकी वजह से क्या होता है कि प्रॉपर सर्कुलर कटिंग ना होकर ऐसे आड़ी टेढ़ी कटिंग होती है जो कि देखने में काफी खराब लगती है। कई बार ऐसे भी होता है कि हमें रिक्वायरमेंट होती है दो इंच डाया की और वो दो इंच से ज्यादा कटिंग कर देता है, तो वो देखने में काफी खराब लगता है और बाद में उसमें व्हाइट सीमेंट या फिर उसमें कलर मिक्स करके जो है उस पर फिक्स करने की कोशिश करता है ताकि दिखे ना, लेकिन एक तरीके से जो आपका अपीयरेंस है वो बिगड़ जाता है। तो आपको ये भी चेक करना है कि ऐसी सिचुएशन में आपका जो मैसन है वो किस तरीके से जो है वो कटिंग कर रहा है या फिर नहीं कटिंग कर रहा है। इसके अलावा आपको एक और चीज चेक करनी है कि बेसिकली यहाँ पे ensure wetting of the tiles in water before mixing.
जनरली जितनी भी जैसे जो वॉल टाइल्स होती हैं, जो हम वॉल पे टाइल लगा रहे हैं, उन्हें वेट करने के बाद ही, उन्हें गीला करने के बाद ही हमें यूज करना चाहिए। मतलब उनको पहले पानी के अंदर इमर्स करना है आपको कुछ टाइम पहले, और उसके बाद में ही उनको यूज करना है, स्पेशली अगर आप सिरेमिक टाइल्स यूज करें। सो अगर आप चाहते हैं कि सिरेमिक टाइल्स और जो हमारी विट्रीफाइड टाइल्स होती है उसमें क्या डिफरेंस होता है, दोनों टाइल्स कहाँ पे कौन सी सिरेमिक कहाँ पे यूज होती है, विट्रीफाइड कहाँ पे यूज होती है, सो इस पर डेडिकेटेड वीडियो अगर आप चाहते हो तो आप कमेंट सेक्शन में मेंशन भी कर सकते हैं। आने वाले टाइम के अंदर मैं इसके ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो भी आपको प्रोवाइड करा दूंगा। तो बेसिकली ये कुछ चेकलिस्ट थी, आप इन चेकलिस्ट के स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हैं। अगर आप ये पीडीएफ चाहते हैं तो आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल पे, चैनल पे मैं पीडीएफ आपको शेयर कर दूंगा, या आप हमारी मोबाइल एप्लीकेशन डाउनलोड करके वहां पे भी चैट सेक्शन पे मैसेज कर सकते हैं इस पीडीएफ को डाउनलोड करने के लिए। तो बाकी वीडियो अच्छी लगी हो लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भूलना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Okay, thank you.